मीठे बच्चे, अपने हार और जीत की हिस्ट्री को याद करो। ये सुख और दुख का खेल है। इसमें तीन चतुर्थांश सुख है, एक चतुर्थांश दुख है, इक्वल नहीं। प्रश्न, यह यह बेहद का ड्रामा बहुत ही वंडरफुल है, कैसे? उत्तर, यह बेहद का ड्रामा इतना तो वंडरफुल है जो हर सेकंड सारी सृष्टि में हो रहा है, वह फिर से हूबहू रिपीट होगा। ये ड्रामा जो मिसल चलता ही रहता है, टिक टिक होती रहती है, एक टिक न मिले दूसरी टिक से, इसलिए यह बड़ा वंडरफुल ड्रामा है। जो भी मनुष्य का पार्ट अच्छा व बुरा चलता है सब नोंद है, इस बात को भी तुम बच्चे ही समझते हो। ओम शांति। ओम शांति का अर्थ बच्चों को समझाया गया है, क्योंकि अब आत्माभिमानी बने हो। आत्मा अपना परिचय देती है, हम आत्मा है, आत्मा का स्वधर्म है शांत। अब सभी आत्माओं के घर जाने का प्रोग्राम है। यह घर जाने का प्रोग्राम कौन बना बताते हैं? जरूर बाप ही बताएगा। हे आत्माएं, अब पुरानी दुनिया खत्म होनी है, सभी एक्टर्स आ गए हैं, बाकी थोड़ी आत्माएं रही है। अब सबको वापिस जाना है, फिर पार्ट रिपीट करना है। तुम बच्चे असल में आदि सनातन देवी देवता धर्म के थे। पहले पहले सतयुग में आए, फिर पुनर्जन्म लेते लेते पराये राज्य में आकर पड़े हुए। यह सिर्फ तुम्हारी आत्मा जानती है और कोई नहीं जानते। तुम एक बाप के बच्चे हो, मीठे मीठे बच्चों को बाप कहते हैं। बच्चे तुम अब पराये रावण राज्य में आकर पड़े हो, अपना राज्य भाग्य गवा बैठे हो। सतयुग में देवी देवता धर्म के थे जिसको पाँच हजार वर्ष हुए। आधा कल्प तुमने राज्य किया, क्योंकि सीढ़ी नीचे भी जरूर उतरना है। सतयुग से त्रेता फिर द्वापर कलयुग में आना है। यह भूलो नहीं। अपनी हार और जीत की जो हिस्ट्री है उनको याद करो। बच्चे जानते हैं हम सतयुग में सतोप्रधान सुखधाम के वासी थे, फिर पुनर्जन्म लेते लेते दुखधाम में जड़जड़ीभूत अवस्था आ पहुँचे हैं। अब फिर तुम आत्मा को बाप से श्रीमत मिलती है, क्योंकि आत्मा परमात्मा अलग रहे। तुम बच्चे बहुत काल अलग रहे हो। पहले पहले तुम बिछुड़े, फिर सुख का पाठ बजाते आए, फिर तुम्हारा राज्य भाग्य छीना गया, दुख के पाठ में आ गए। अब तुम बच्चों को फिर से राज्य भाग्य लेना है, सुख शांति का। आत्माएं कहती है विश्व में शांति हो। इस समय तमोप्रधान होने के कारण विश्व में अशांति है। यह भी शांति और अशांति, दुख और सुख का खेल है। तुम जानते हो पाँच हजार वर्ष पहले विश्व में शांति थी। मूल वतन तो है ही शांति धाम, जहाँ आत्माएं रहती है वहाँ तो अशांति का प्रश्न ही नहीं।
सतयुग में विश्व में शांति थी, फिर गिरते गिरते अशांति हो गई। अब सारे विश्व में शांति सब चाहते हैं। ब्रह्म महत्व को विश्व नहीं कहेंगे, उनको ब्रह्मांड कहा जाता है। जहाँ तुम आत्माएं निवास करती हो, आत्मा का स्वधर्म है शांत। शरीर से आत्मा अलग होने से शांत हो जाती है, फिर दूसरा शरीर ले तब चूरपुर करे। अब तुम बच्चे यहाँ किस लिए आए हो? कहते बाबा आपने <clears throat> अपने शांतिधाम सुखधाम में चलो। शांति अथवा मुक्तिधाम में सुख सुख दुख का पार्ट नहीं है। सतयुग में है सुखधाम, कलयुग है दुखधाम। उतरते कैसे है वह तो सीढ़ी में दिखाया है। तुम सीढ़ी उतरते हो फिर एक ही बार चढ़ते हो। पावन बन जड़ पावन बन चढ़ते हो फिर और पतित बन उतरते हो। पावन बनने बगैर चढ़ नहीं सकते, इसलिए पुकारते हैं बाबा आकर हमको पावन बनाओ। तुम पहले पावन शांति धाम में जाकर फिर सुखधाम में आएंगे। पहले है सुख, पीछे है दुख। सुख की मार्जिन ज़्यादा है, इक्वल हो इक्वल हो फिर तो कोई फायदा ही नहीं है, जैसे फालतू हो जाए। बाप समझाते ये जो ड्रामा बना हुआ है उसमें तीन चतुर्थांश सुख है, बाकी एक चतुर्थांश कुछ न कुछ दुख है, इसलिए इसको सुख दुख का खेल कहा जाता है। बाप जानते हैं मुझ बाप को सिवाय तुम बच्चों के कोई जान नहीं सकते। मैंने ही तुमको अपना परिचय दिया है और सृष्टि के आदि मध्य अंत का परिचय दिया है। तुमको नास्तिक से आस्तिक बना दिया है। तीनों लोकों को भी तुम जानते हो। भारतवासी तो कल्प की आयु भी नहीं जानते। अब भी अब अब तुम ही जानते हो। बाबा हमको फिर से पढ़ाते हैं। बाप गुप्त वेश में पराये देश में आए हैं। बाबा भी गुप्त है। मनुष्य अपनी देह को जानते हैं, आत्मा को जानते नहीं है। आत्मा अविनाशी, देह विनाशी है। आत्मा और आत्मा और आत्मा के बाप को तुम्हें कभी भूलना नहीं चाहिए। हम बेहद के बाप से वर्षा ले रहे हैं। वर्षा तब मिलेगा जब पवित्र बनेंगे। इस रावण राज्य में तुम पतित हो, इसलिए बाप को पुकारते हो। <clears throat> दो बाप है, परमपिता परमात्मा सभी आत्माओं का एक बाप है। ऐसे नहीं ब्रदर्स ही सब बाप है। जब जब <clears throat> जब जब भारत पर अति धर्म ग्लानि होती है, जब सभी धर्मों का जो पारलौकिक बाप है उनको भूल जाते हैं, तभी बाप आते हैं। यह भी खेल है, जो कुछ होता है खेल रिपीट होता रहता है। तुम आत्माएं कितना बारी पाठ बजाने आती हो और जाती हो। यह नाटक अनादि जू मिसल चलता रहता है, कभी बंद नहीं होता। टिक टिक होती रहती है, परंतु एक टिक न मिले दूसरे से। कैसा वंडरफुल नाटक है। सेकंड सेकंड जो कुछ सारी सृष्टि में होता रहता है वह फिर रिपीट होगा। जो हर धर्म के मुख्य पाठधारी है उनका उनका बताते हैं, वह सब अपना अपना धर्म स्थापन करते हैं, राजधानी नहीं स्थापन करते हैं। एक परमपिता परमात्मा धर्म भी स्थापन करते और राजधानी अथवा डिनास्टी भी स्थापन करते हैं। वह तो धर्म स्थापन करते हैं, उनके पिछाड़ी सबको आना है। सबको ले कौन जाता है? बाप।
कोई तो बहुत थोड़ा पाठ बजाया और खलास, जैसे जीव जंतु निकले और मरे, उनकी तो जैसे ड्रामा में बात ही नहीं है। अटेंशन किस तरह जाता है? एक तो क्रिएटर तरफ जाएगा, जिसे सब कहते हैं ओ गॉड फादर, हे परमपिता परमात्मा, वो सभी आत्माओं का पिता है। पहले आदि सनातन देवी देवता धर्म था। ये कितना बड़ा बेहद का झाड़ है, कितने मत मतांतर, कितनी वेराइटी चीज़ें निकली है, गिनती करना मुश्किल हो जाता है। फाउंडेशन है नहीं, बाकी सब खड़े हैं। बाप कहते मीठे मीठे बच्चों में आता ही तब हूँ जबकि अनेक धर्म है, एक धर्म नहीं है। फाउंडेशन प्राय लोप है, सिर्फ चित्र खड़े हैं। आदि सनातन था ही एक धर्म, बाकी सब बाद में आते हैं। त्रेता में बहुत है जो स्वर्ग में नहीं आते हैं। तुम अब पुरुषार्थ करते हो, हम स्वर्ग नई दुनिया में जाए। बाप कहते स्वर्ग में तुम तब आएंगे जब मेरे को याद कर पावन बनेंगे और दैवी गुण धारण करेंगे। बाकी झाड़ की टाल टालियाँ तो अनेक है। बच्चों को झाड़ का भी पता पड़ा है कि हम सब आदि सनातन देवी देवता धर्म देवी देवताएं स्वर्ग में थे, अब स्वर्ग है नहीं, अभी नरक है। तो बाप ने प्रश्नावली बनाई थी कि अपने दिल से पूछो, हम सतयुगी स्वर्गवासी है या कलयुगी नरकवासी है। सतयुग से नीचे कलयुग में उतरते हो, फिर ऊपर कैसे जाएंगे? बाप शिक्षा देते हैं, तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान कैसे बने। अपने को आत्मा समझ मुझ मुझे याद करो तो योग अग्नि से तुम्हारे पाप कट जाएंगे। कल अब पहले भी तुमको ज्ञान सिखलाकर देवता बनाया था, अभी तुम तमो प्रधान बन पड़े हो, फिर जरूर कोई तो सतो प्रधान बनाने वाला होगा। पतित पावन कोई मनुष्य तो हो न सके। हे पतित पावन, हे भगवान, जब कहते हो तो बुद्धि ऊपर चली जाती है। वह निराकार, बाकी सब है पाठधारी, सब पुनर्जन्म लेते रहते हैं। मैं पुनर्जन्म रहित हूँ। ये ड्रामा बना हुआ है, इसको कोई नहीं जानते, तुम भी नहीं जानते थे। अब तुमको स्वदर्शन चक्रधारी कहा जाता है। तुम अपने को सो आत्मा के धर्म में ठहरो, अपने को आत्मा निश्चय करो। बाप समझाते हैं यह सृष्टि चक्र कैसे फिरता है, इसीलिए तुम्हारा नाम है स्वदर्शन चक्रधारी। और कोई को यह ज्ञान नहीं है तो तुमको बहुत खुशी होनी चाहिए। बाप हमारा टीचर भी है, बहुत मीठा बाबा है। बाबा जैसा मीठा और कोई नहीं। तुम पारलौकिक बाप के बच्चे परलोक में रहने वाली आत्माएं हो। बाप भी परमधाम में रहते हैं। जैसे लौकिक बाप बच्चों को जन्म दे, पालना कर पिछाड़ी में सब कुछ दे जाते हैं, क्योंकि बच्चे वारिस है, ये कायदा है। तुम जो बेहद के बाप के बच्चे बनते हो, बाप कहते हैं अब सबको वापिस वाणी से परे घर जाना है। वह है साइलेंस, फिर मूवी, फिर टॉकी। बच्चियाँ सूक्ष्म वतन में जाती है, साक्षात्कार होता है, आत्मा निकल नहीं जाती। ड्रामा में जो नूंध है वह सेकंड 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 रिपीट होता है, एक सेकंड न मिले दूसरे से। जो भी मनुष्य का पाठ चलता है, अच्छा व बुरा, सब नूंध है।
सतयुग में अच्छा, कलयुग में बुरा पाठ बजाते हैं। कलयुग में मनुष्य दुखी होते हैं। राम राज्य में चीची बातें नहीं होती। राम राम राज्य और रावण राज्य इकट्ठा नहीं होता है। ड्रामा को न जानने के कारण कहते हैं दुख सुख परमात्मा देते हैं। जैसे शिव बाबा का किसी को पता नहीं है, वैसे रावण को अभी किसी को पता नहीं है। रावण शिव जयंती हर वर्ष मनाते हैं तो रावण मरंती भी हर वर्ष मनाते हैं। अब बेहद का बाप अपना परिचय दे रहे कि अपने को आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो। बाप तो बहुत मीठा है, बाबा अपनी महिमा बैठ थोड़ी करेंगे। जिनको सुख मिलता है वह महिमा करते हैं। तुम बच्चों को बाप से वर्षा मिलता है। बाप प्यार का सागर है, फिर सतयुग में तुम प्यारे मीठे बनते हो। कोई बो, कोई बोले वहाँ भी तो विकार आदि है। बोलो वहाँ रावण राज्य ही नहीं है। रावण राज्य द्वापर से होता है। कितना अच्छी रीति समझाते हैं। वर्ल्ड की हिस्ट्री जाग्रफी और कोई नहीं जानते, जानते ही नहीं है। इस समय ही तुमको समझाते हैं, फिर तुम देवता बन जाते हो। देवताओं से ऊंच कोई है नहीं, इसलिए वहाँ गुरु करने की दरकार नहीं होती। यहाँ तो ढेर गुरु है, सतगुरु है एक। सिख लोग भी कहते हैं सतगुरु अकाल, अकाल मूर्त है ही सतगुरु। वो कालों का काल महाकाल है, वो काल तो एक को ले जाते हैं। बाप कहते हैं मैं तो सबको ले जाता हूँ, पवित्र बनाकर पहले सबको शांति धाम और सुखधाम में ले जाता हूँ। अगर मेरा बनकर फिर माया के बन जाते हैं तो कहा जाता है गुरु का निंदक ठोर न पाए। वह स्वर्ग का संपूर्ण सुख नहीं पा सकेंगे, प्रजा में चले जाएंगे। बाप कहते बच्चे मेरी निंदा नहीं कराओ, मैं तुमको स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ। तो दैवी गुण भी धारण करने हैं, किसी को दुख नहीं देना है। बाप कहते मैं आया ही हूँ तुमको सुखधाम का मालिक बनाने। बाप है प्यार का सागर, मनुष्य दुख देने के सागर। काम कटारी चलाकर एक दो को दुख देते हैं। वहाँ तो यह बातें है नहीं, वहाँ है ही राम राज्य। योग बल से बच्चे पैदा होते हैं। इस योग बल से तुम सारे विश्व को पवित्र बनाते हो। तुम वॉरियर्स हो, परंतु अननोन तुम बहुत नामी गिरामी बनते हो। फिर भक्ति मार्ग में तुम देवियों के कितने मंदिर बनते हैं। कहते हैं अमृत का कलश माताओं के सिर पर रखा। गौ माता कहते हैं यह है ज्ञान, पानी की बात नहीं है। तुम हो शिव शक्ति सेना। वह लोग फिर कॉपी कर कितने गुरु बनकर बैठे हैं। अब तो तुम सच की नैया में बैठे हो। गाते हैं नैया मेरी पार लगाओ। अब खिवैया मिला है पार ले जाने। वैशाल्य से शिवालय में ले जाते हैं। उनको बागवान भी कहते हैं। कांटों के जंगल को फूलों का बगीचा बनाते हैं। वह सुख ही सुख है, यह है दुख। बाबा ने जो पर्चे छपाने के लिए कहा है उसमें लिखा है अपने दिल से पूछो स्वर्गवासी हो या नरकवासी। बहुत प्रश्न पूछ सकते हैं।
सब कहते हैं भ्रष्टाचार है तो जरूर कोई समय श्रेष्ठाचारी भी होंगे। वह देवताएं थे, अब नहीं है। जब देवी देवता धर्म प्राय लोप हो जाता है तो भगवान को आना पड़ता है एक धर्म की स्थापना करने। गोया तुम अपने लिए स्वर्ग की स्थापना कर रहे हो श्रीमत से। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, बाप समान प्यार का सागर बनना है, दुख का सागर नहीं। बाप की निंदा कराने वाला कोई भी कर्म नहीं करना है, बहुत मीठा प्यारा बनना है। दूसरी पॉइंट, योग बल से पवित्र बनकर फिर दूसरों को भी बनाना है। कांटों के जंगल को फूलों का बगीचा बनाने की सेवा करनी है। सदा खुशी में रहना है कि हमारा मीठा बाबा बाप भी है तो टीचर भी है, उन जैसा मीठा कोई नहीं। वरदान, परमात्मा दुलार को प्राप्त करने वाले अब के सो भविष्य के राज दुलारे भवो। संगम युग पर आप भाग्यवान बच्चे ही दिलाराम के दुलार के पात्र हो। ये परमात्मा दुलार कोटों में कोई आत्माओं को ही प्राप्त होता है। इस दिव्य दुलार द्वारा राज दुलारे बन जाते हो। राज दुलारे अर्थात सब अब भी राजे और भविष्य के भी राजे। भविष्य से भी पहले अब स्वराज्य अधिकारी बन गए। जैसे भविष्य राज्य की महिमा है, एक राज्य एक धर्म, ऐसे अभी सर्व कर्मेंद्रियों पर आत्मा का एक छत्र राज्य है। स्लोगन है, अपनी सूरत से बाप की सीरत दिखाने वाले ही परमात्मा स्नेही है। अपनी सूरत से बाप की सीरत दिखाने वाले ही परमात्मा स्नेही है। अच्छा, ओम शांति शांति शांति।